नमस्कार विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे हैं राजस्थान के विभिन्न भौतिक विभागों का विशद अध्ययन। और विशद अध्ययन की इस कड़ी के अंतर्गत सबसे पहले हमने थार के मरुस्थल यानी मरुस्थली के बारे में पढ़ा, उसके बाद हमने अरावली और अरावली के बाद पूर्वी मैदानी प्रदेश को पढ़ा। इसके बाद जो लास्ट जो भौतिक प्रदेश रहता है जिसका हमें विशद अध्ययन करना है और उसके अंतर्गत हम आज पढ़ेंगे दक्षिणी पूर्वी पठार या हाड़ौती के पठार के बारे में कि ये जो हाड़ौती का पठार है ये किस प्रकार राजस्थान के अंतर्गत फैला हुआ है और किस प्रकार से इसकी जो आर्थिक सामाजिक विशेषताएं यहाँ पर दृष्टिगत होती हैं। तो यह भारत का, ये राजस्थान का जो दक्षिणी पूर्वी भाग है उसके अंतर्गत इसको शामिल किया जाता है, जिसके अंतर्गत जिलों की बात करें हाड़ौती का पठार, हाड़ौती की भाषा यहाँ पर बोली जाती है और हाड़ौती के अंतर्गत हम चार जिलों को शामिल करते हैं, जिसके अंतर्गत कोटा, बारा, बूंदी और झालावाड़। तो कोटा, बूंदी, बारा और झालावाड़ ये चार जिले मिलकर इस हाड़ौती क्षेत्र को सुनिश्चित करते हैं। अगर विस्तार की बात करें तो तेईस डिग्री इक्यावन मिनट यानी आपके जो कर्क रेखा है उस कर्क रेखा से ठीक ऊपर से ये हाड़ौती का प्रदेश स्टार्ट होता है और उससे लगभग दो डिग्री ऊपर तक का ये जो क्षेत्र होता है इसके अंदर शामिल करते हैं। मैप के माध्यम से देखें तो हाड़ौती का जो भू आकार है वो किस प्रकार से है, यानी राजस्थान का पूरा का पूरा अगर क्षेत्र है, अगर हम देखें कि राजस्थान का जो मैप है उस राजस्थान के मैप में हाड़ौती किसे कहा जाएगा, तो हाड़ौती का जो क्षेत्र है वो आपका ये क्षेत्र है, ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र है उसको हम हाड़ौती के अंतर्गत रख सकते हैं। यानी ये जो भाग है ये पूरा का पूरा आपके हाड़ौती क्षेत्र के अंतर्गत आता है और इसके अंतर्गत आपके कोटा, बूंदी, झालावाड़ ये प्रमुख जिले इसके अंदर शामिल किए जाते हैं। तो इस क्षेत्र की बात करें तो पूरा का पूरा जो क्षेत्र है जिसमें यहाँ पर दे रखा है पर्वतीय अर्धवृत्त, पर्वतीय अर्धवृत्त जो एक नंबर दे रखा है, यानी यहाँ पर पर्वतीय भागों का एक अर्धवृत्त हिस्सा बनता है, यहाँ पर पर्वतीय क्षेत्र पाया जाता है। उसके बाद दो नंबर पर यहाँ पर नदीय मैदान दे रखा है, यानी कई नदियां जो इस क्षेत्र को सिंचित करती हैं, जिसके अंतर्गत चंबल मुख्य रूप से नदी है, तो ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र है वह नदीय मैदान के अंतर्गत आता है। इसके अलावा झालावाड़ की क्षेत्र, शाहबाद का क्षेत्र तथा डग गंगाधार की जो उच्च भूमि का जो क्षेत्र है वो इसमें शामिल किया जाता है। तो शाहबाद का जो क्षेत्र है वो ये क्षेत्र है, जो विंध्यन कगार से लगा हुआ जो क्षेत्र है वह शाहबाद का क्षेत्र है। झालावाड़ का जो पठार की बात करें तो चार नंबर पर जिस प्रकार से आप लोकेट कर पाएंगे तो ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र है ये पूरा का पूरा इसके अंदर झालावाड़ के पठार के अंदर शामिल किया जाता है। और पीछे जो लास्ट ये जो नीचे वाला हिस्सा बचता है उसको डग गंगाधार भूमि के नाम से जाना जाता है। मैप के अंतर्गत देखें तो ये जो पूरा का पूरा ये चित्र है, ये पूरा का चित्र यानी यहाँ पर अगर हम देखें तो ये जो भाग है जो इसके ठीक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ये यहाँ पर आप देखेंगे ये पूरा का पूरा क्षेत्र है, ये डंग, डग गंगाधार की भूमि के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार से ये आपके एमपी से लगा हुआ क्षेत्र है। तो इस क्षेत्र का पूरा का पूरा अगर Detail Study में हम पढ़े तो क्या क्या विशेषता देखने को मिलती है? तो उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांश, सॉरी उत्तरी अक्षांश के अंतर्गत पूरा का पूरा राजस्थान का विस्तार है। पचहत्तर पंद्रह से लगाकर सतहत्तर पच्चीस तक ये देशांतरीय विस्तार इसका देखने को मिलता है। भौगोलिक स्वरूप की बात करें तो ये जो सीमाएँ हैं, तो इसकी जो सीमाएँ हैं उसका पूरा जो क्षेत्रफल है वो लगभग चौबीस हजार एक सौ पचासी वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत पाया जाता है। भौतिक स्वरूप की दृष्टि के अंतर्गत अभी हमने इसको डिवाइडेशन किया कि ये जो पूरा पूरा जो क्षेत्र है उसको हम पाँच भागों के अंदर डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले हम अर्ध चंद्राकार पर्वतीय क्षेत्रों की बात करते हैं। अर्ध चंद्राकार पर्वतीय क्षेत्र का अर्थ होता है कि ये जो हाड़ौती का ये जो क्षेत्र है ऊपर वाला, जो आपके यहाँ पर हाड़ौती क्षेत्र के अंतर्गत अगर देखें तो हाड़ौती क्षेत्र के अंदर ये जो पूरा का पूरा अर्ध चंद्राकार ये वृत्त का जो क्षेत्र है, जहाँ पर मुख्य रूप से आपके कोटा का जो क्षेत्र होता है, इस भूमि के अंतर्गत कौन-कौन सी विशेषताएँ शामिल की जाती है। तो हाड़ौती के पठार के अंतर्गत अर्ध चंद्राकार जो क्षेत्र है, इस अर्ध चंद्राकार क्षेत्र के अंतर्गत हम बूंदी तथा मुकुंदरा श्रेणियों के नाम से भी इसे जानते हैं। इसका जो विस्तार है वह इंदरगढ़, इंदरगढ़ से प्रारंभ होकर लाखेरी बूंदी होता हुआ प्रदेश के दक्षिणी पश्चिमी भाग तक फैला हुआ। यानी ये जो पूरा का पूरा जो क्षेत्र है बूंदी और बूंदी के लाखेरी जो क्षेत्र है, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये आपके बूंदी और लाखेरी का क्षेत्र में ये जो अर्ध चंद्राकार पहाड़ियां, इस पहाड़ियों के बारे में ये बात कर रहा है। ये जो पहाड़ियां आप शायद यहाँ पर देख पा रहे होंगे, तो ये जो पहाड़ियों का जो क्षेत्र है, इस पहाड़ियों के क्षेत्र में का जो विस्तार है वो किस प्रकार से राजस्थान के अंतर्गत पाए जाता है। बढ़ते हैं आगे। ये पहाड़ियां एकाएक फिर दक्षिण पूर्व की ओर मुड़ जाती है और उसी से इन श्रेणियों का अर्ध चंद्राकार स्वरूप होता था। अब दक्षिण पूर्व की तरफ किस प्रकार से मुड़ती है कि ये पहाड़ियां जो है वह एकाएक दक्षिण पूर्व की ओर मुड़ जाती है। अब दक्षिण पूर्व किस प्रकार से दिखेगा, यहाँ पर ये जो पहाड़ियां हैं वो यहाँ से जा रही है और यहाँ से जाने के बाद ये जो पहाड़ियां यहाँ पर इस प्रकार से दक्षिण पूर्व की ओर बढ़ जाती है। तो इस प्रकार से ये जो स्वरूप है ये यहाँ पर ऐसा विकसित होता है, जिसे अर्ध चंद्राकार पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। बूंदी पर्वत श्रेणी की एक दोहरी पर्वतमाला है। बूंदी पर्वत श्रेणी की एक दोहरी पर्वत, दोहरी पर्वतमाला का आता होता है कि यहाँ पर दो पर्वत श्रृंखलाएं पास पास देखने को मिलती है। देखिएगा बूंदी और बूंदी के आसपास यहाँ पर दो पर्वत श्रृंखलाएं आपको पास पास देखने को मिलेगी। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक पर्वत श्रृंखला ये है और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको एक पर्वत श्रृंखला यहाँ पर ये, तो दोहरी पर्वत श्रृंखला आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, जिसकी लंबाई लगभग 96 किलोमीटर है, जो उत्तर पूर्व से दक्षिणी पश्चिम, उत्तर पूर्व से दक्षिणी पश्चिम दिशा के अंतर्गत विस्तृत देखने को मिलती है। इसका जो तीव्र ढाल है वह कई किलोमीटर तक एक दीवार के समान अवरोधक के रूप में है। इस श्रेणी के अंतर्गत चार दर्रे पाए जाते हैं। तो पहला बूंदी के निकट है, जिसे देवली कोटा मार्ग जाता है। देवली कोटा मार्ग का अर्थ हो गया कि अगर बूंदी है और बूंदी के पास यहाँ पर आपको देव बूंदी देवली कोटा जो मार्ग है, तो यहाँ पर आप पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में गैप की बात कर रहे हैं, यानी ये जो बूंदी है और बूंदी के बीच में पर्वत श्रृंखला जैसे कि यहाँ पर खत्म हो जाती है, यहाँ पर ये पर्वत श्रृंखला खत्म होती है और इसके बीच में यहाँ पर गैप है। तो गैप होता है वह रास्ता प्रदान करता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए। तो इसी प्रकार के कुछ दर्रे यहाँ पर, कुछ गैप जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो इन गैपों के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि इस पहाड़ियों के बीच में बहुत सारे इस प्रकार के गैप देखने को मिलते हैं। तो गैप जो है उसमें से कई रास्ते निकलते हैं, जैसे कि ये जो गैप है इस गैप में से ये यहाँ पर एक नदी निकलती हुई देखने को मिल रही है। इसी प्रकार से कई ऐसे गैप है, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, तो ये जो गैप है ये गैप भी यहाँ पर एक रास्ते को बनाता है। तो यहाँ पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए इस प्रकार के बीच बीच में आपको कई प्रकार के गैप देखने को मिलते हैं। दूसरा जैतवास के पास है, जिससे टोंक वाली रोड जाती है, और तीसरा जो कह सकते हैं रामगढ़ और खटगढ़ के मध्य है, जहां से मेजा नदी ने अपना मार्ग बनाया है। चौथा जो है वह उत्तर पूर्व में लाखेरी के पास। अब लाखेरी कहाँ है? लाखेरी के अंतर्गत आपके सीमेंट का कारखाना जो बनाया गया था, ये आपका खाटगढ़, खाटगढ़ के बाद हम लाखेरी पहुंचते हैं, ये रहा लाखेरी, लाखेरी और लास्ट जो हमने कहा था इंदरगढ़, इंदरगढ़ तक फैला हुआ है। और लाखेरी के पास भी आपको यहाँ पर एक दर्रा या फिर पास जो है इन पहाड़ियों के बीच में से देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये गैप है, इधर भी देखिएगा ये सखवाड़ा की पहाड़ियाँ, ये बिशनपुरा की पहाड़ियाँ, और बीच में आपको यहाँ पर गैप देखने को मिलता है, जहां से कई प्रकार की जो मार्ग है वह निकलता है। यहाँ पर देखिएगा एक मार्ग ये यहाँ पर निकल रहा है जो आपके इंद्रगढ़ से होता हुआ सीधा बिशनगढ़ और बिशनगढ़ से होता हुआ लाखेरी होता हुआ यहाँ पर रेलवे स्टेशन है या फिर लाखेरी जो स्टेशन है उससे जाता हुआ रेल मार्ग भी यहाँ पर देखने को मिलता है। तो इस प्रकार के यहाँ पर गैप देखने को मिलते हैं। क्योंकि हम एक ही रीजन का हम काफी डिटेल से स्टडी कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर हमें हर वो छोटी चीज जो उस क्षेत्र के अंतर्गत पाई जाती है उन सभी के बारे में काफी डिटेल से पढ़ना पड़ता है। इस पूरे के पूरे क्षेत्र की जो मीन सी लेवल से ऊंचाई है वो लगभग तीन सौ साढ़े तीन सौ मीटर ऊंची है, लेकिन इसका जो सर्वोच्च जो शिखर है वो तीन सौ तिरपन मीटर शिखर सतूर, शिखर सतूर जो है वह सबसे ऊंचा शिखर है जो बूंदी नगर से तेरह किलोमीटर पश्चिम है। बूंदी नगर, अब बूंदी नगर कहाँ है? बूंदी नगर को हम लोकेट करते हैं कोटा बूंदी। अब बूंदी जो नगर है उसके पश्चिम में, पश्चिम की बात करते हैं तो इस तरफ आएगा और यहाँ पर कहीं पर भी आपको शिखर सतूर नाम की एक चोटी देखने को मिलेगी जो सबसे ऊंची चोटी है इस रीजन की। ये देखिएगा सथूर दे लिख रखा है, सथूर है और सथूर के आसपास भी कह सकते हैं आपको कोई चोटी मिलेगी जिसे शिखर सतूर कहा जाता है, वो सबसे ऊंची चोटी है, यानी सबसे ऊंचा भाग है जो इस क्षेत्र में पाया जाता है। मुकंदरा जो श्रेणियां हैं हाड़ौती पठार के मध्य में से दक्षिण पश्चिम से होकर दक्षिण पूर्व दिशा में लगभग 120 किलोमीटर की लंबाई में मुकंदरा की पहाड़ियां यहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ दो पृथक श्रेणियां वाली श्रृंखला है, यानी दो पहाड़ियां यहाँ हमने अभी अभी आपने देखा था कि दो पहाड़ियां यहाँ पर श्रृंखलाबद्ध रूप में देखने को मिलती हैं जो समानांतर रूप से लगा लगभग 150 मीटर की दूरी में लगातार देखने को मिलती है। इनके मध्य का भाग सघन वनों से ढका हुआ है और समुद्र तल से इनकी जो ऊंचाई है तो लगभग साढ़े तीन सौ पैंतीस से लगाकर पाँच सौ तीन मीटर तक देखने को मिलता है और इस क्षेत्र की जो सर्वोच्च चोटी है वह लगभग 517 मीटर ऊंची है। यहाँ पर अगर नदियों की बात करें तो नदियां यहाँ पर काली सिंध है, जो गागरोन नामक, गागरोन का जो दुर्ग है वो काली सिंध नदी के ऊपर स्थित है। तो गागरोन नामक स्थान से इस श्रेणियों के मध्य से अपना मार्ग बनाती है। फिर उसके बाद आहू नदी मिलती है। तो ये यहाँ पर नदियों का तंत्र आपको देखने को मिलता है। कोटा झालावाड़ मार्ग जो है इसी श्रेणियों के अंतर्गत से निकलता है। इसके अलावा मंडावर नामक जो स्थान है वहां से इन्हीं श्रेणियों के मध्य से गुजरता हुआ मार्ग जाता है और पूरा का पूरा जो क्षेत्र है वनों से ढका हुआ है। तो ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र है, जैसे कि पहाड़ियां हैं, दो पहाड़ियां हमने कहा कि दो पहाड़ियां हैं और दो पहाड़ियों के बीच में ये वनों से ढका हुआ क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा या काफी वन क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा। दोनों तरफ पहाड़ी है। ये जो ब्राउन कलर जो दिख रहा है ये आपके पहाड़ी के रूप में है, दो समानांतर पहाड़ी है। देखिएगा ये ये पहाड़ी है और ये पहाड़ी है, लगातार दो पहाड़ियां आपको लगातार समानांतर रूप से देखने को मिलती है। बीच में वनों से भरा हुआ एक क्षेत्र देखने को मिलता है। काली सिंध और आहू नदियां यहाँ का प्रमुख नदियों के रूप में आपको यहाँ पर बहती हुई नजर आती है। फिर हम बढ़ते हैं दूसरा जो क्षेत्र है वह है नदी निर्मित मैदान। यानी अगर हमने इसको स्टार्ट किया था सबसे पहले हमने सबसे पहले पर्वतीय अर्धवर्त को पढ़ा, फिर दूसरा जो स्थान है वह है नदी निर्मित। तो ये जो नदी निर्मित क्षेत्र का अर्थ होता है कि जो नदियों द्वारा सिंचित है, यानी जहां पर बहुत सारी नदियां अपना मार्ग ढोती हुई यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर कई नदियों के तंत्र देखने को मिलेंगे। ये जो क्षेत्र है काफी पास में लेके जाता हूँ, यहाँ पर आप नदियां इस प्रकार से देखेंगे। ये वो क्षेत्र जैसे कि यहाँ पर देखिएगा, ये नदी, यहाँ से नदी की शाखाएं, ये नदी, तो ये जो नदियां यहाँ पर बहती है, इन नदियों द्वारा यहाँ पर एक बहुत विकसित क्षेत्र, देखिएगा ये चंबल नदी का जो क्षेत्र है आपको यहाँ पर विकसित होगा। तो कई ऐसी नदियां हैं वो यहाँ पर इस क्षेत्र के अंदर बहती हैं। तो ये जो क्षेत्र है वह क्या विशेषताएं रखता है, उन सभी विशेषताओं के बारे में पढ़ते हैं। तो नदी निर्मित मैदान बूंदी और मुकुंदरा पर्वत श्रेणियों से आवृत यानी ढका हुआ लगभग सात हजार आठ सौ पचासी वर्ग किलोमीटर का जो क्षेत्र चंबल और उसकी सहायक नदियों द्वारा निर्मित मैदानी प्रदेश है। तो यहाँ चंबल और उसकी सहायक नदियां, सहायक नदियां कौन कौन सी है? काली सिंध, पार्वती, मेज और उसकी उप सहायक नदियां ने यहाँ पर उपजाऊ मिट्टी का जमाव, जिसे हम जलोढ़ मृदा कहते हैं या एलुवियल सॉइल्स कहते हैं, इस एलुवियल सॉइल्स का जमाव आपको इस क्षेत्र के अंतर्गत देखने को मिलता है। अब एलुवियल सॉइल्स होती है वो काफी प्रोडक्टिव होती है, उसमें बहुत ज्यादा मात्रा में और ज्यादा कृषि वहां पर की जाने की संभावनाएं बनती हैं। इस कारण पूरा का पूरा जो क्षेत्र है वह कृषि क्षेत्र के अंदर बदल गया, यानी यहाँ की जो प्रमुख आर्थिक क्रिया है इस क्षेत्र की वह कृषि कार्य के रूप में देखी जाती है। तो कृषि यहाँ का मुख्य व्यवसाय है। चंबल नदी के किनारे भी बीहड़ विकसित हुए हैं और जो बीहड़ होते हैं वो बीहड़ बनने के पीछे जो मुख्य जो कारक होता है वह अवनलिका अपरदन। अवनलिका अपरदन का अर्थ होता है, जैसे कि हमने कहा कि उबड़ खाबड़ इस प्रकार से, जैसे कि ये पहाड़ मैंने इस प्रकार से बना देता हूं, ये बीच में जो मैंने गैप छोड़ा है यहाँ पर नदी की धाराएं, यानी जो चंबल नदी है उस चंबल की नदी ने यहाँ से बह रही है, यहाँ से बह रही है, यहाँ से बह रही है, और जो ये जो भाग है, जैसे कि ये भाग है, ये भाग है, ये भाग है, ये जमीन के टुकड़े हैं जो कटने से बच गए, बीच का भाग है वो काफी अधिक कट गया, तो पूरा का पूरा जो क्षेत्र है वो काफी कटा फटा देखने को मिलता है। और इस प्रकार का जो कटा फटा क्षेत्र होता है उसे बीहड़ कहते हैं। बीहड़, बीहड़ का अर्थ होता है वह भूमि जहां पर इस नदियों के इस प्रकार के कह सकते हैं कि आपके नालियां बनी हुई देखने को मिलती हैं। तो इस प्रकार के जो बीहड़ है वो इस क्षेत्र के अंतर्गत देखने को मिलते हैं। और बीहड़ों की जो इस प्रकार की जो भूमि होती है उसके लिए जो मुख्य रूप से अपरदन का एक प्रकार है जिसे कहा जाता है अवनलिका अपरदन। अवनलिका अपरदन या इसे गुल्ली इरोजन के नाम से जाना जाता है। और इससे यहाँ पर एक कटा फटा, एकदम बहुत कटा फटा सा एक मैदान सा बन जाता है और इस प्रकार के कटे फटे मैदान को कहा जाता है उत्खात भूमि। इसे कहा जाता है उत्खात भूमि। याद कर लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट है उत्खात भूमि, या अंग्रेजी में इसे कहा जाता है bad land topography. Bad land topography. और बनती कहाँ है ये? आपके कोटा, बूंदी, झालावाड़ और सवाई माधोपुर के जो क्षेत्र है वहां पर अवनलिका अपरदन के कारण इस प्रकार का स्ट्रक्चर बनता है। तो यहाँ पर बीहड़ काफी विकसित हुए है। बीहड़ों को डाकुओं की शरण स्थली के रूप में भी जाना जाता है। किंतु इनका जो स्वरूप है काफी विकट नहीं है और विस्तार असीमित है, क्योंकि नदियों ने अपनी जगह जगह पर अपने प्रसार खंडों को इस प्रकार से विकसित हो, यानी बहुत काफी कटा फटा सा पहाड़ यहाँ पर देखने को मिलता है। तीसरा जो क्षेत्र है वह शाहबाद का उच्च क्षेत्र। अब शाहबाद का उच्च क्षेत्र कौन सा है, तो इस मैप के अंतर्गत देखिएगा तीन नंबर पर दे रखा है शाहबाद का उच्च क्षेत्र। तो ये जो क्षेत्र है जो इस तरफ लगा हुआ है वह शाहबाद का उच्च क्षेत्र। तो राजस्थान के मैप के अंतर्गत आप देखेंगे कि अगर हम बीहड़ की बात करते हैं तो ये आपके डग गंगाधार की भूमि और हम ये हाड़ौती प्रदेश है। अब हाड़ौती प्रदेश के अंतर्गत सबसे पहले हमने इसको पढ़ा एक नंबर जो अर्ध चंद्राकार वृत्त जो के रूप में देखने को मिलता है। दूसरा नंबर अभी नदियों द्वारा मैदान, तो नदियों द्वारा मैदान तो हमने ये पढ़ा। अब तीसरा जो है जिसे डग शाहबाद की उच्च जो भूमि है वो ये कहलाती है। इस भूमि के बारे में पढ़ते हैं कि ये जो भूमि है वो किस प्रकार से और यहाँ की क्या विशेषताएं देखने को मिलती है। तो शाहबाद का उच्च जो क्षेत्र है हाड़ौती पठार का पूर्ववर्ती यानी पूर्व दिशा के अंतर्गत पाया जाने वाला कंपेयरली अपेक्षाकृत यानी उसके आसपास के क्षेत्र से काफी ऊंचा जो क्षेत्र है वो शाहबाद का उच्च क्षेत्र कहा जाता है। 300 मीटर की जो समोच्च रेखा यानी ज्यादातर जो पहाड़ियां हैं वह 300 मीटर ऊंची तक यहाँ पर देखने को मिलती है। पश्चिम की ओर 50 मीटर तक आपको, यानी जैसे जैसे आप पश्चिम से पूर्व की ओर जाएंगे तो पहाड़ियों की ऊंचाई आपको बढ़ी हुई देखने को मिलेगी। सर्वोच्च जो क्षेत्र कस्बा जो थाना है वह कस्बा थाना में समुद्र तल से लगभग चार सौ छप्पन मीटर, यानी ये सर्वोच्च है। एवरेज जो है 300 मीटर है, लेकिन सर्वोच्च जो शिखर है वो आपको चार सौ छप्पन मीटर देखने को मिलता है। पूर्व की ओर ऊंचाई इसकी लोग धीरे धीरे कम होती है, यानी पूर्व से जैसे जैसे हम जाते हैं तो इसकी जो ऊंचाई है वापस पुनः कम होने लगती है। तो यहाँ पर एक विशिष्ट भू आकृति देखने को मिलती है जो रामगढ़ नाम के जो गांव है वहां पर देखने को मिलती है, जिसमें घोड़े की नाल की आकृति की एक पर्वत, घोड़े की नाल किस प्रकार से होती है, तो घोड़े की नाल की इस प्रकार अर्थ होता है इस प्रकार की। तो इस क्षेत्र में आपको घोड़े के नाल जैसी आकृति या की पहाड़ियां देखने को मिलती हैं। तो क्यों ना हम भी देख लेते हैं कि घोड़े की नाल जैसी जो आकृति वाली जो पहाड़ियां हैं वो कहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो हम राजस्थान और राजस्थान के अंतर्गत ये जो भाग है इस भाग के अंतर्गत कहीं न कहीं इस प्रकार से पहाड़ियां मिलती हैं जिसकी जो आकृति है वह घोड़े की नाल के समान है। तो घोड़े के नाल की समान की जो आकृति है तो ये आपके शाहबाज है।
जिसकी हम शाहबाद की उच्च भूमि के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर आप बेसिकली देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो घोड़े की नाल, यानी घोड़े की नाल अगर इस पहाड़ी को हम इस प्रकार से देखें तो ये पूरी की पूरी जो पहाड़ है ये आपको इस प्रकार से घोड़े की नाल की तरफ, यहाँ पर भी आप देखेंगे घोड़े की नाल की तरफ की आकृति है यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये घोड़े की नाल की जैसी आकृति वाला जो क्षेत्र होता है उसे शाहबाद की उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। ये शाहबाद, शाहबाद है और शाहबाद की ये उच्च भूमि जो घोड़े की नाल के समान दिखाई देती है, जो समतल क्षेत्र में एकाएक बनी हुई है। इसके मध्य में एक छोटी सी झील है जहां पर प्राचीन बसाव के अवशेष देखने को मिलते हैं और कहा जाता है कि इस रामगढ़ की पहाड़ी का जो कारण है, जो उद्भव है, वो टेक्टोनिक कारणों से हुआ है। अब इस झील को भी हम शायद देख सके तो लोकेट कर लेते हैं। तो झील मुझे नहीं दिखाई दे रही है, जैसा कि किताब में लिख रखा है कि यहाँ पर एक झील भी होनी चाहिए जो इस पहाड़ियों के बीच में या शाहबाद उच्च भूमि के क्षेत्र के अंतर्गत आपको देखने को मिलती है। एक झील तो आपको ये नजर आ रही है, तो मेरे हिसाब से यही वो झील है जिसके बारे में ये जिक्र किया जा रहा है। तो ये वो झील है जो शाहबाद के आसपास के क्षेत्र में आपको देखने को मिलती है और यहाँ पर इस झील के आसपास के क्षेत्र में आपको बसावट भी देखने को मिलती है। यहाँ पर भी एक झील है, लेकिन ये झील थोड़ी सी अलग है या आसपास के क्षेत्र में है। तो यानी यहाँ या ये जो झील है, अगर हॉर्स सूप के आकृति की बात करें तो ये जो है भूमि उसके बीच में यही मुझे झील नजर आती है। फिर हम बढ़ते हैं आगे, झालावाड़ का पठार। अब झालावाड़ का जो पठार है वो मुकुंदरा श्रेणियों के दक्षिण में लगभग छह हजार एक सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में 300 से 450 मीटर की ऊंचाई वाला एक पठारी भाग है। ये मालवा के पठार का अभिन्न अंग है। अब ये जो चार नंबर है इसको पहले मैप में देखते हैं, झालावाड़ का पठार। अब झालावाड़ का पठार कौन सा है? ये जो भाग है ये झालावाड़ का पठार है। अब इसी मैप के अंतर्गत हम वापस बढ़ते हैं और झालावाड़ के पठार को देखते हैं। झालावाड़ का पठार है तो मुख्य रूप से आपके झालावाड़ के अंतर्गत होता, और ये रहा आपका झालावाड़, और झालावाड़ का जो पठार है वो इस प्रकार से यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र है वह झालावाड़ के पठार के अंदर शामिल किया जाता है। पीछे ये जो भाग बचता है जिसे डग गंगाधार की भूमि कहा जाता है, ये फिफ्थ नंबर पर हम पढ़ने वाले हैं। तो इस क्षेत्र की क्या विशेषता है?
तो हम बढ़ते हैं भूगर्भिक बनावट के आधार पर हमने इस प्रकार से इसका विभाजन किया और इस विभाजन में झालावाड़ की पठार की क्या विशेषता है, तो मालवा के पठार का अभिन्न अंग है, यानी मालवा के पठार से जुड़ा हुआ ये भूभाग है और यहाँ पर दक्षिण के पठार जैसी मिट्टियां यानी काली मिट्टी के जमाव देखने को मिलते हैं। तो काली मिट्टी का जो क्षेत्र है वहां पर देखने को मिलता है, विशेष तौर पर मनोर थाना, अकलेरा और बकानी। मनोरपुरा, मनोहरपुरा को देखते हैं कहाँ पर है, तो यहाँ पर झालावाड़ के पास मनोहरपुरा शायद मिल जाए, कोशिश करते हैं, जहां पर काली मिट्टी के जमाव देखने को मिलते हैं। मनोहरपुरा थाना शायद यही हो, ये मनोहरपुरा थाना, ये रहा मनोहरपुरा थाना। तो यहाँ के आसपास के क्षेत्र के अंतर्गत आपको काली मिट्टी के जमाव देखने को मिलते हैं। बढ़ते हैं आगे, और ये काफी कटा-फटा समरूप पठार है। एक जैसा समरूप का अर्थ होगा एक जैसा पठार है जहां पर कहीं कहीं छोटी छोटी नदियों ने घाटियां बना चुकी है। नेक्स्ट और लास्ट है वो डग गंगाधार की भूमि है। यह हाड़ौती के पठार की दक्षिणी पश्चिमी भाग है जिसे डंग गंगाधार कहा जाता है और ये काफी ऊंचा क्षेत्र है, काफी छोटा है, चौदह सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में पहुंचा फैला हुआ है और 450 मीटर ऊंची पहाड़ियां ये आपको देखने को मिलती हैं। यहाँ पर पश्चिम, इसकी पश्चिमी जो सीमा है वो चंबल नदी बनाती है। काफी ऊंचा होने के बावजूद भी यह एक कृषि क्षेत्र है क्योंकि यहाँ पर धरातलीय विविधता कम देखने को मिलती है। तो ये जो है भूमि डग गंगाधार जो है ये भूमि है, यहाँ से ये निकला हुआ जो भाग है ये वाला, इसे कहा जाता है डग गंगाधार भूमि। अब इसकी पश्चिमी सीमा यानी यहाँ से आपके जो नदी निकलती है, यहाँ पर जो मैंने बनाया है ये जो नदी है, कलर चेंज करके बताता हूं मैं आपको, ये जो नदी है ये है आपकी चंबल नदी। चंबल नदी यहाँ से राजस्थान के अंदर प्रवेश करेगी, राजस्थान से होती हुई ये कोटा होती हुई वापस आगे की तरफ यमुना की तरफ। तो ये जो भूमि है वह डग गंगाधार की उच्च भूमि के नाम से जानी जाती है। हाईलैंड होते हुए भी यहाँ पर कृषि कार्य से काफी विकसित आपको देखने को मिलती है। तो इस प्रकार से इसके यानी हाड़ौती का जो पठार है उसके हमने पांच भाग किए हैं और इस पांच भाग को हम इस प्रकार से वापस पुनः बताएं आपको, तो आपको इस प्रकार से याद रखना है कि ये जो राजस्थान का जो भाग है, ये जो भाग है ये है डग गंगाधार की भूमि। दूसरा जो है ये है आपके झालावाड़ वाला क्षेत्र, तीसरा ये जो है यहाँ वाला, ये है शाहबाद का उच्च क्षेत्र, फिर उसके बाद ये जो भाग है ये नदी द्वारा मैदान बना हुआ मैदान, और लास्ट जो बचता है वो बचता है यहाँ पर अर्धचंद्राकार जो पहाड़ियों का जो क्षेत्र है। तो एक पहाड़ियां, दूसरा मैदान, तीसरा शाहबाद की उच्च भूमि, ये झालावाड़ का पठार चार, और पांच जो है वो है डग गंगाधार की भूमि। तो पांच हमने इस प्रकार से पढ़े। अब भूगर्भिक बनावट की बात करें तो यहाँ पर जलोढ़ मृदा देखने को मिलती है, दक्षिण भारत के समान की मिट्टियां मिलती हैं, अपर भंडार सैंडस्टोन है, भंडार लाइमस्टोन के हैं, रिवर स्टोन, यानी ये अलग अलग प्रकार के जो यहाँ पर खनिज भंडार जो पाए जाते हैं, लाइमस्टोन हो चाहे सैंडस्टोन हो चाहे क्वार्टजाइट हो, उसके आधार पर इस प्रकार से इसको बताया जा सकता है। मुख्य रूप से यहाँ पर नदी अफवाह तंत्र की बात करते हैं जो काफी महत्वपूर्ण है कि इस क्षेत्र के अंतर्गत जो नदियां बहती हैं वह नदियां कितनी और किस प्रकार से बहती हैं। तो मुख्य रूप से इस हाड़ौती प्रदेश की जो नदी है वह है चंबल नदी। चंबल और उसकी जो सहायक नदियां हैं उन सभी नदियों ने मिलकर इस रीजन का निर्माण किया है, इसको काफी ज्यादा डेवलप किया। तो वास्तव में इसकी जो विस्तारित दृष्टि से काफी छोटा है, लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर जो अफवाह तंत्र है वो पूर्ण रूप से विकसित नहीं है, काफी डेवलप्ड नहीं है। डेवलप्ड नहीं होने के पीछे कारण है कि यहाँ पर जितनी भी जो नदियां आती हैं वह इस क्षेत्र में काफी छोटा क्षेत्र है, इस क्षेत्र में बहती हुई या फिर तो एमपी में चली जाती हैं, तो एमपी के अंदर चली जाती हैं, यानी राजस्थान के अंतर्गत उसका जो भाग है वो काफी कम रहता है। चंबल नदी भी कोटा जिले के अंतर्गत मध्य से प्रवेश करती है, पुनः राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा होते हुए आगे बढ़ी जा, चली जाती है। तो इस प्रकार से मुख्य नदियों के अंतर्गत सबसे पहले है चंबल नदी। अब जो चंबल नदी है वह मध्य प्रदेश में विंध्याचल के उत्तरी भाग से महू के दक्षिण भाग से निकलती है। अब एमपी का जो महू क्षेत्र है वहां से चंबल नदी निकलती है। देखिएगा ये आपके राजस्थान और राजस्थान के अंतर्गत ये जो है चंबल नदी। अब चंबल नदी जो है, ये चंबल नदी जो है यहाँ पर महू से निकलते हैं, शायद यहाँ पर हम लोकेट कर पाए, नहीं तो हम सीधा यहाँ पर पहुंच जाते हैं कि ये जो नदी है चंबल नदी, ये यहाँ से निकलती हुई ये चंबल नदी है और चंबल नदी यहाँ पर आते आगे होते हुए सीधा सीधा यहाँ पर, यहाँ पर गांधी सागर बांध बना हुआ है। गांधी सागर बांध यानी यहाँ पर एक बांध बना हुआ है जिसे गांधी सागर कहा जाता है और गांधी सागर जो बांध है वह आपके एमपी के अंतर्गत बना हुआ है। एमपी के अंदर चंबल नदी पर बंदा बना हुआ जो बांध है उसे गांधी सागर। तो अब जब हम मैंने बहुउद्देशीय परियोजनाएं पढ़ी थी उसके अंतर्गत इसको काफी डिटेल से पढ़ा था। तो ये गांधी सागर बांध है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर है ये गांधी सागर बाँध। अब इस गांधी सागर बाँध के बाद ये जो बाउंड्री आ जाती है, ये राजस्थान की बाउंड्री आ जाती है और राजस्थान की बाउंड्री के बाद ये सीधा सीधा आपके यहाँ पर पहुँचती है और यहाँ पर बना हुआ है राणा प्रताप सागर। तो बाँध की बात करें तो पहला बाँध हो गया गांधी सागर, ये तो है एमपी के अंदर। दूसरा बाँध जो है राणा प्रताप सागर जो है राजस्थान के अंतर्गत। राजस्थान में राणा प्रताप सागर बाँध पर यहाँ पर ये रावत भाटा, जहाँ पर आपका परमाणु ऊर्जा का जो संयंत्र लगा हुआ है वहाँ पर, यहाँ से ये बाँध बना हुआ है। यहाँ पर यहाँ पर पानी के फ्लो को आप देख पा सक, देख सकते हैं, ये बहता हुआ पानी है। यहाँ से ये पानी बहता हुआ फिर आगे बढ़ता है और आगे बढ़ते हुए ये आगे से आगे जाता है और यहाँ पर ये रास्ता निकाला गया है, बाँध बना हुआ है। फिर उसके बाद यानी टोटल यहाँ पर चार बाँध बने हुए हैं, चार में से एक बाँध जो है वह एमपी के अंतर्गत है और बाकी के जो तीन बाँध है वह राजस्थान के अंतर्गत आपके बने हुए मिलते हैं। यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक और बाँध बना हुआ है। तो इस प्रकार से कंटिन्यू यहाँ पर बहुत सारे बाँध बने हुए हैं और इस बांधों से इस पानी को रोकते हुए चंबल नदी जो है आगे से आगे कोटा शहर से होती हुई आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिएगा कोटा कोटा बैराज जो है यहाँ पर भी आपको एक बाँध मिलेगा और ये यहाँ पर यहाँ पर, ये यहाँ पर बाँध। तो बहुत सारे बाँध यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं और इसी चंबल नदी के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो ये लगभग 325 किलोमीटर एक संकीर्ण और तीव्र ढाल वाली घाटी से बहती हुई चौरासी गढ़ जो है चित्तौड़ कोटा के आसपास कोटा ज़िले के अंदर प्रवेश करती है। फिर इसके बाद यहाँ पर गांधी सागर, गांधी सागर कहाँ पर बना हुआ है? एमपी के अंतर्गत, यहाँ पर राजस्थान की बाउंड्री। फिर जवाहर सागर पहला बाँध, कोटा बैराज ये बाँध, ये बाँध यहाँ पर देखने को मिलते हैं। इसके अलावा एक और जवाहर सागर कोटा बैराज और एक बाँध आपको और जो रावत भट्टा है वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो तीन बाँध यहाँ पर राजस्थान के अंतर्गत है और एक बाँध जो है गांधी सागर के अंतर्गत है। तो इस प्रकार से कोटा बूंदी जिलों में काफी दूरी तक सीमा बनाते हुए ये हाड़ौती के हृदय स्थल का निर्माण करते हैं। यानी ये वह रीजन है जहाँ पर हाड़ौती का सबसे ज्यादा डेवलपमेंट हुआ है। कोटा के बाद इसमें प्रमुख रूप से पहली जो शाखा मिलती है वह काली सिंध जो नौनेर ग्राम के साथ मिलती है। यानी कोटा के बाद जब ये जो नदी है बाहर निकलती है तो इसके अंदर नौनेर गाँव में एक और नदी इसके अंदर मिलती है जिस नदी का नाम है काली सिंध। और काली सिंध जो है यहाँ पर आप देखेंगे कहीं कहीं ये यहाँ पर मेरे हिसाब से यही आपके नदी है काली सिंध। काली सिंध जो नदी है वह इसके अंतर्गत यहाँ पर प्रवेश करती है और यहाँ पर इसके अंदर मिलती है। और इसी के अंतर्गत अगर हम देखें तो आप हिस्ट्री के अंतर्गत पढ़ते होंगे तो जो गागरोन है, यानी गागरोन का जो किला है वह यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। अब गागरोन का किला कहाँ पर है तो यहाँ पर आप देखेंगे काफी दूर ये यहाँ पर गागरोन का किला है और गागरोन का जो किला है वह काली सिंध जो नदी है उसके किनारे। तो ये है आपके गागरोन, गागरोन का फोर्ट, और यहाँ से ये जो नदी है ये निकल रही है और ये देवली होते हुए यहाँ से छोटी-छोटी ट्रिब्यूटरी शाखाओं के रूप में बहती हुई ये सीधी की सीधी इस नदी के अंदर मिल जाती है और ये चंबल नदी का मुख्य भाग है। तो इस प्रकार से ये जो नदी है इस प्रकार से यहाँ पर मिलती है। बढ़ते हैं आगे, फिर उसके बाद काली सिंध नौनेर गांव के बाद मिलती है और उसके अलावा दूसरी जो नदियां हैं वो पार्वती और मेज है। दूसरी जो है काली सिंध, तो इसका जो ओरिजिन है मध्य प्रदेश का देवास है, वहां से ये उत्तर की ओर बहती है। झालावाड़ जिले के रायपुर के निकट ये राजस्थान के अंदर प्रवेश करती है। फिर उत्तर की ओर बहती हुई मुकुंदरा की जो पहाड़ियां हैं वहां पर अपना मार्ग बनाती है। गागरोन के पास काली सिंध के अंतर्गत आहू नदी मिलती है और इससे पूर्व इसे उजाड़ नदी भी इसके एक शाखे के रूप में आकर मिलती है। तो गागरोन से पहले काली सिंध और आहू दो नदियां, जिस प्रकार से मैंने कहा था कि ये गागरोन है और गागरोन के अंतर्गत आपके यहाँ पर दो नदियां, एक काली सिंध और एक आहू, ये दोनों नदियां यहाँ पर मिलकर, यहाँ पर दो नदियां आप देख सकते हैं, दो नदियां यहाँ पर मिलकर आगे की ओर बढ़ती हैं और आगे आगे जाकर ये चंबल नदी के अंदर मिल जाती है। फिर परवन नदी भी काली सिंध की एक सहायक नदी के रूप में है जो छिपा बड़ौत, अटरू और सांगोद से होती काली सिंध के अंतर्गत मिलती है। तीसरी जो नदी है वो पार्वती है। पार्वती चंबल की सहायक नदी है, एमपी से ही निकलती है और एमपी के सीहोर से निकलते हुए ये कोटा के जो छबड़ा तहसील है वहां पर मध्य प्रदेश के गुना जिले की सीमा बनाती हुई अटरू बारा मांगरोल तहसील से गुजरती हुई पुनः कोटा और मध्य प्रदेश की सीमा होता हुई वापस चंबल के अंदर मिल जाती है। तीसरी नदी मेजा नदी उद्गम होता है राजस्थान के अंतर्गत भीलवाड़ा के और बूंदी जिले में ये नेवड़ गढ़ के पास प्रवेश करके उत्तर पूर्व दिशा के अंदर बहती हुई डबलाना तक लगभग 16 किलोमीटर की लंबाई में बहती हुई पूर्ववर्ती होकर यानी ढाल के अनुसार बहती हुई दक्षिण की ओर मुड़ जाती है और बूंदी की श्रेणियों के आसपास ये मिकट बनाती हुई बहती हुई सोनपुर के पास वापस चंबल, यानी ये सारी की सारी जो नदियां हैं वह चंबल के अंदर मिल जाएगी। मेज नदी पर जो बांध है, जैसे मांगली जो मेज है इसकी प्रमुख शाखा है, और मांगली मेज नदी पर भीमलत नाम का एक सुप्रसिद्ध जलप्रपात देखने को मिलता है। इस क्षेत्र की जलवायु की बात करें तो संपूर्ण भारत के समान इस प्रदेश की जलवायु जो है मानसून द्वारा निर्धारित होती है, यानी सब ट्रॉपिकल है, यानी उपोष्ण प्रकार की जलवायु यहाँ पर देखने को मिलती है। विशेष ऋतुओं के अनुसार तापमान, वर्षा, आर्द्रता, हवाएं काफी बदलती रहती हैं। नवंबर से लगाकर फरवरी तक यहाँ पर शीतकाल रहता है और मार्च से जून तक ग्रीष्मकाल और मध्य जून से अक्टूबर तक वर्षा काल रहता है, जैसा कि पूरे के पूरे भारत में लगभग हमारे मध्य भारत में इसी प्रकार का तापमान रहता है। सितंबर में औसत तापमान उनतीस पॉइंट छह डिग्री सेंटीग्रेड से घटकर जनवरी में लगभग 16 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है, यानी तापमान वैसा ही है जैसा शेष भारत के अंतर्गत रहता है। तेज धूल भरी आंधियां यहाँ पर भी चलती हैं और जुलाई के प्रथम सप्ताह में यहाँ पर मानसून पहुंच जाता है। अन्य भागों की तुलना में यहाँ पर बारिश काफी अधिक होती है। औसत वार्षिक वर्षा है लगभग 95 सेंटीमीटर यहाँ पर देखने को मिलती है। उत्तरी पश्चिमी जो बूंदी जिला है अधिक वर्षा प्राप्त करता है, लगभग 85 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा यहाँ पर प्राप्त करती है। कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है कि यहाँ पर लगभग लगभग पूरे क्षेत्र में अच्छी बारिश हो जाती है। वनस्पति की बात करें तो यहाँ पर ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस है, यानी जो पतझड़ वाले जो वन है यहाँ पर देखने को मिलता है, जिसके अंदर धौकड़ा, मिश्रित वन, खैर जिसे कत्था बनाया जाता है, घास के मैदान भी देखने को मिलते हैं। धौकड़ा वन जिसे ओनोजिसिस पेंडुला के नाम से वानस्पतिक नाम से जाना जाता है, वनों का विस्तार हाड़ौती के विस्तृत क्षेत्रों में पाया जाता है। इसकी जो असमतल भूमि है वहां पर पाया जाता है। पेड़ों की ऊंचाई लगभग 7.5 मीटर तक देखने को मिलती है। बूंदी की और मुकुंदवाड़ा की जो पहाड़ियां या जो शाहबाद का उच्च क्षेत्र है वहां पर इस प्रकार के वन देखने को मिलते हैं। व्यापारिक दृष्टि से जो तेंदु जो मिलते हैं उनका यहाँ पर काफी महत्व है और उससे क्या बीड़ी के जो खोल होता है वह इसी से बनाया जाता है। मिश्रित के अंतर्गत कई प्रकार के जैसे कि बेर, बेल, तेंदु, गुर्जर, खेजड़ा, आंवला, बहेड़ा, जामुन, सलाद, मेमड़ी, ये जितने अलग अलग प्रकार के यहाँ पर देख, वृक्ष देखने को मिलते हैं। चंदन के वृक्ष भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं जो कि झालावाड़, कानवास और कोटा के अंतर्गत देखने को मिलते हैं। खैर के वृक्ष मिश्रित अवस्था के अंतर्गत यानी बिखरे हुए यहाँ पर पर्वतीय ढालों पर और मैदानी भागों के अंतर्गत मिलते हैं। जिलों की बात करें तो यहाँ पर झालावाड़, कोटा के जो शाहबाद बारह है, हिंडोली जो बूंदी का क्षेत्र है वहां पर देखने को मिलता है। घास के जो बीड़, बीड़ का अर्थ होता है सघन जो क्षेत्र होता है वहां पर हाड़ौती में कई क्षेत्रों के अंतर्गत देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर मुख्य रूप से बांस, गोंद, लाख, तेंदू का पत्ता जिसे बीड़ी बनाई जाती है प्राप्त की जाती है तथा भारी मात्रा में जो ईंधन की लकड़ी यानी जलाने के लिए जो लकड़ी है वो भी यहाँ पर प्राप्त की जाती है। मिट्टी की बात करें तो यहाँ पर एक और कछारी कछारी मृदा जहाँ पर मिलती है, जहाँ पर नदियाँ का जमाव होता है तो वो मिट्टी मिलती है। तो दूसरी तरफ़ यहाँ पर काली कपासी यानी ब्लैक सॉइल भी देखने को मिलती है। और तीसरी यहाँ पर अपर्दन से बनी हुई लेटराइट लेटराइट मृदा जहाँ पर मिलती है यानी ईंट के समान लाल रंग की जो मिट्टी मिलती है उसे लेटराइट मृदा कहती है। मुख्य रूप से ज़्यादा बारिश होती है उन क्षेत्रों के अंतर्गत देखने को मिलती है। जलोढ़ मृदा है, चंबल और उसकी सहायक द्वारा नदियों द्वारा जो जमाव है उससे देखने को मिलती है। काली मिट्टी की बात करें तो झालावाड़ और कोटा ज़िले के जो दक्षिणी पूर्वी भाग है वहाँ पर आपको काली मिट्टी देखने को मिलती है, जो कृषि के लिए काफ़ी उपयुक्त होती है। और मिट्टी कटाव की जो समस्या है यानी अवनलिका अपरदन, बारिश ज़्यादा होती है, इसलिए यहाँ पर मिट्टी के कटाव की समस्या देखने को मिलती है। आर्थिक स्वरूप की बात करते हैं तो आर्थिक स्वरूप ज़्यादातर यहाँ पर पूरा का पूरा जो क्षेत्र है वह कृषि क्षेत्र है। यहाँ पर विभिन्न प्रकार की जो फ़सलें हैं यहाँ पर देख सकते हैं। तो अलग अलग प्रकार की फ़सलें रबी हो चाहे खरीफ हो बोई जाती हैं, लेकिन काली मिट्टी का जो क्षेत्र है इस कारण यहाँ पर सोयाबीन का उत्पादन है काफ़ी अधिक किया जाता है। सिंचाई के लिए बहुत सारी नहरें निकाली गई हैं। चंबल घाटी परियोजना है, जवाहर सागर है, कोटा बाँध है, राणा प्रताप सागर है, गांधी सागर है। इससे अलग अलग प्रकार की जो नहरें निकाली गई उससे माध्यम से सिंचाई की जाती है और कुछ क्षेत्रों में यहाँ पर कुओं से भी सिंचाई की जाती है। खनिज की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण नहीं है, धात्विक खनिजों का लगभग अभाव है। कुछ क्षेत्रों में अगर बात करें तो तांबा और लोहे के प्रमाण देखने को मिलते हैं। व्यापारिक दृष्टि से काफ़ी उपयोगी नहीं है। वापी यहाँ पर जो मकान बनाने के जो पत्थर है वो देखने को मिलते हैं। ये कुछ खाने हैं जो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। कोटा स्टोन जिससे हमारे फर्श बनाए जाता है वो चिकना पत्थर यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके अलावा चूने के पत्थर और सड़क निर्माण में उपयोग में आने वाली जो गिट्टी है वो यहाँ पर देखने को मिलती है। उद्योगों की बात करें तो ये कुटीर उद्योगों का काफ़ी विकास हुआ है। उसके पीछे कारण है कि एग्रीकल्चर की दृष्टि से काफ़ी ये विकसित क्षेत्र है। ऊर्जा और जल दोनों ही यहाँ पर उपलब्ध है, तो औद्योगिक विकास में इसमें राजस्थान के बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। कोटा यहाँ का प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र है, जहाँ पर इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड की स्थापना 1968 में ही कर दी गई थी। इसके अलावा विभिन्न प्रकार के जो इलेक्ट्रिसिटी के उपकरण है वो देखने को मिलते हैं। इसके अलावा कोटा के आलनिया के अंतर्गत ओरिएंटल पावर केबल्स और चंबल फर्टिलाइजर जहाँ पर उर्वरक बनाए जाते हैं वो भी यहाँ पर स्थापित किया गया है। इसके अलावा बूंदी के अंतर्गत आपको लाखेरी के अंतर्गत पहला जो सीमेंट का कारखाना है वो स्थापित किया गया। तो, तो इस प्रकार से काफ़ी डेवलप्ड एरिया है, परिवहन की दृष्टि से कर लीजिए या हर प्रकार से ये काफ़ी डेवलप्ड एरिया है। और यहाँ पर काफ़ी प्राचीन समय से ही परिवहन के क्षेत्रों का विकास हो चुका था। प्रथम सुविधा लगभग अठारह सौ निन्यानवे में भी यहाँ पर रेलवे सुविधा यहाँ पर स्थापित कर दी गई थी। पॉपुलेशन की बात करें तो पॉपुलेशन के जो आंकड़े हैं वो कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं।
तो आ, काफी शिक्षित क्षेत्र है और जनसंख्या का जो घनत्व है वो भी आपको काफी अच्छा देखने को मिलता है। कोटा का नाम महिला शिक्षक के रूप में काफी अच्छा माना जाता है। शक्कर की जो मिलें हैं वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इस प्रकार से ये हाड़ौती प्रदेश है जो औद्योगिक प्रगति में काफी अग्रणी क्षेत्र है, लेकिन मुख्य रूप से ये कृषि क्षेत्र है। जल की उपलब्धता और ऊर्जा की उपलब्धता और उत्तम परिवहन की सुविधा के कारण यहाँ पर ये जो क्षेत्र है प्रगति के पथ पर काफी अग्रसर माना जाता है। तो ये पूरा का पूरा हाड़ौती का क्षेत्र आपका कंप्लीट होता है।